देखिए दोस्तों, इस पहले हेडलाइन में लिखा हुआ है कि no immunity for acts of vandalism, और किसने कहा? सुप्रीम कोर्ट ने। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या होगा आप खुद समझिए कि कोई छूट नहीं मिलेगा बर्बरता के कार्य करने के लिए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। किसको कहा है? ये केरला में जो वहाँ पे कुछ पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उन्होंने केरला के पार्लियामेंट में जो वैंडलिज्म किया था, जो तोड़-फोड़ किया था, सैबोटेज किया था, इन सब के लिए ये सारा न्यूज़ है। तो यहाँ पे हम वर्ड उठा रहे हैं वैंडलिज्म। वैंडलिज्म का मतलब क्या होता है? बर्बरता। वैंडलिज्म का मतलब होता है बर्बरता, और ये नाउन है। और वैंडलिज्म, वैंडलाइज करना अगर बोलेंगे तो ये हमारा वर्ब हो जाएगा। वैंडलाइज का मतलब हो जाएगा बर्बर कार्य करना, यानी कि बहुत ही बुरा काम करना, वैंडलाइज। दोस्तों, newspaper vocabulary का ये सेवेंथ वीडियो है और इसको सिर्फ वोकेबलरी सेशन कहना सही नहीं होगा। इसमें मैं हेडलाइन पढ़ना भी सिखा रहा हूँ और उसमें दिए गए वर्ड्स का भी मीनिंग बता रहा हूँ। अब धीरे-धीरे चल के मैं आपको एडिटोरियल न्यूज को पढ़ाना शुरू करूँगा और आप यकीन रखें कि कोई भी काम धीरे-धीरे जो होता है वो बहुत बेहतर होता है। अचानक से अगर मैं कह दूं कि चार दिन में, पाँच दिन में मैं आपको पूरा अंग्रेजी का न्यूज़पेपर सिखा दूंगा, तो ये कहीं ना कहीं गलत होगा, झूठ होगा। इसमें टाइम लगेगा, तो थोड़ा सा वक्त आपको देना होगा, पेशेंस भी रखना होगा। बाकी यूट्यूब पे पढ़ाने वाले टीचर से मैं थोड़ा सा अलग हूँ। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि एकदम बिल्कुल एक वीडियो में आपका काम ख़त्म हो जाएगा या दो वीडियो में काम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये धीरे-धीरे जैसे जैसे शब्द आपके अच्छे होंगे, शब्द से फैमिलियर होंगे, फिर आप भूल भी जाएंगे, लेकिन कुछ आदतें हैं जो आपको बना के रखनी होगी। आपको इंग्लिश को अच्छा करना है तो न्यूज़पेपर आपको रेगुलर पढ़ना पड़ेगा इंग्लिश का। इसके लिए रोज़ मैं पीडीएफ भी आपके न्यूज़पेपर रीडिंग कोर्स जो है उस सेक्शन में मैं डाल देता हूँ, जो सारे बच्चों के लिए है, और वो आराम से वहाँ जाके आप पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। और धीरे-धीरे मैं हर एक न्यूज़पेपर के सेक्शन को कवर करूँगा। पेशेंस रखें। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर न्यूज़पेपर पढ़ाइए पूरा डिटेल में, तो वो मैं करूँगा, लेकिन अपने हिसाब से करूँगा तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा दोस्तों, ऐसा मुझे लगता है।
अब मैं आज का वीडियो शुरू कर रहा हूँ। इसमें आपको हेडलाइन को पढ़ना है पहले, फिर उसका हिंदी मैं आपको आराम से धीरे धीरे बताता रहूँगा, समझाता रहूँगा। दोस्तों, इसके पहले class को आगे बढ़ाएं, मैं बता दूं कि Shyam Sharma's Classes आपको online class, pen drive course, Google drive course, books ये सारे कॉम्पिटिशन्स के लिए SSC bank PO के लिए प्रोवाइड करता है। बहुत ईमानदारी, कमिटमेंट और मेहनत से बनाया हुआ ये सारा कोर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट है। आप Shyam Sharma's Classes के ऐप को प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड करें और सिर्फ complete English course जो रिकॉर्डेड वीडियोज़ है वो परचेज करें और बाकी जो तमाम उपलब्ध जो वीडियोज़ हैं, कोर्सेज हैं ऐप पे, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। आप nine five nine nine six one four seven nine one पे कॉल करके भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस वाक्य में देखिए, इस वाक्य में सेंटेंस जो है हेडलाइन ये थोड़ा सा बड़ा है। इसमें क्या लिखा हुआ है और इसको पढ़ के हिंदी समझिए। इसमें लिखा हुआ है कि the court refused the Kerala government's plea, plea का मतलब याचिका, टू विड्रॉ प्रोसिक्यूशन, विड्रॉ मतलब वापस लेना, प्रोसिक्यूशन का मतलब मुकदमा, to top left Democratic Front leaders, जो टॉप लेफ्ट जो टॉप लीडर्स है डेमोक्रेटिक फ्रंट फ्रंट के, उसका लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट, जिन पे आरोप है वेंडलिज्म करने का। वेंडलिज्म का मतलब बर्बरता हो गया, और वेंटन डिस्ट्रक्शन यानी डिस्ट्रक्शन मतलब तोड़फोड़ होता है, वेंटन का मतलब क्या होता है, यही वर्ड मैंने यहाँ पे लिखा है। जो पब्लिक प्रॉपर्टी का वेंटन डिस्ट्रक्शन डिस्ट्रक्शन किया है वहाँ के विधानसभा में, केरला के विधानसभा में, तो वेंटन का मतलब होता है प्रचंड, यानी वेंटन डिस्ट्रक्शन यानी कि एकदम प्रचंड रूप से तोड़फोड़ किए थे, वेंडलिज्म किए थे। तो इसमें जो केरला गवर्नमेंट ने याचिका दायर किया कि इसको केस को वापस ले लीजिए, उसके ऊपर ने सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल इनकार कर दिया है। तो वेंटन का मतलब हो गया दोस्तों प्रचंड। अगला सेंटेंस पढ़िए और इसका हिंदी मीनिंग समझिए। एक्ट्स ऑफ वैंडलिज्म, वैंडलिज्म का मतलब हो गया बर्बरता, यानी बर्बरता के कार्य को नहीं कहा जा सकता है मैनिफेस्टेशन। तो इस वाक्य में मैनिफेस्टेशन को ही मैंने रखा है कि मैनिफेस्टेशन का मतलब क्या होता है। तो मैनिफेस्ट का मतलब किसी भी बात को अच्छे से अभिव्यक्त करना होता है, ये वर्ब हो जाएगा मैनिफेस्ट अभिव्यक्त करना, और मैनिफेस्टेशन का मतलब हो जाएगा अभिव्यक्ति, यानी इसको जो वैंडलिज्म करते हैं उसको अभिव्यक्ति नहीं कहा जा सकता है। सही है, तो इसका मतलब हो गया अभिव्यक्ति, मैनिफेस्टेशन नाउन और मैनिफेस्ट। अगला हेडलाइन पढ़ें और इसका हिंदी जानें। लेजिस्लेटर्स, जो विधानसभा के मेंबर हैं उनको कहते हैं लेजिस्लेटर्स, जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं उनको कहते हैं एमपी। तो legislators can not unleash violence. Lace का मतलब बांधना होता है, लेस का मतलब होता है बांधना, ये हमारा वर्ब है।
ठीक है, इसका मतलब हो गया बांधना। तो अनलेस जो है इसका मतलब खोलना या शुरू करना, यानी कि लेजिस्लेटर्स हिंसा नहीं कर सकते, शुरुआत, हिंसा की शुरुआत नहीं कर सकते और दंगा फसाद नहीं कर सकते पार्लियामेंट के भीतर, ये गलत है। पार्लियामेंट के भीतर क्या, कहीं भी नहीं कर सकते। तो इसमें हमने अनलेस को ही उठाया है, तो लेस का उल्टा अनलेस का मतलब खोलना या शुरू करना हो जाएगा भर। देखिए अगला वाक्य पढ़िए और मीनिंग समझिए। रेसिडेंट्स क्या चाहते हैं? रेसिडेंस निवास और रेसिडेंस में रहने वाले रेसिडेंट, तो एक खास लोकेलिटी के लोगों को रेसिडेंट्स कहा जाता है। तो रेसिडेंट्स चाहते हैं कि जो रोड वहाँ बन रहा है और रोड काट के, काटने में जो खर्च आ रहा है एमसीडी वगैरह का, तो वो बहुत एग्जॉर्बिटेंट है। एग्जॉर्बिटेंट का मतलब अत्यधिक होता है, तो एग्जॉर्बिटेंट भी यहाँ लिख देता हूँ। एग्जॉर्बिटेंट का मतलब हो गया अत्यधिक, एग्जॉर्बिटेंट अत्यधिक है, ये एडजेक्टिव है। तो ये जो अत्यधिक जो चार्ज थोपा जा रहा है रेजिडेंट्स के ऊपर, तो रेजिडेंट्स क्या चाहते हैं, निवासी वहाँ के क्या चाहते हैं कि चाहे तो इसे रिड्यूस किया जाए यानी कम किया जाए या वेव कर दिया जाए। वेव कर दिया जाए मतलब क्या हुआ, छोड़ दिया जाए। कोई भी जैसे कर्जा माफ़ कर देना या जो सूद वगैरह उसको माफ़ कर देना, उसको कहते हैं वेव कर देना। वेव, ये वाला वेव नहीं, ये वाला वेव का मतलब लहर हो जाता है, तरंग। ये है आई लगा हुआ है, डब्ल्यू ए आई वी ई। सही है दोस्तों। अगला जो हेडलाइन है इसको पढ़ें और इसका हिंदी मीनिंग समझें। हाई कोर्ट एचसी ने क्वैश किया है कि इनकम टैक्स की कार्रवाई प्रोसीडिंग्स जो है वो ना करें। इसका डिटेल ये है न्यूज़ की कार्ति चिदम्बरम जो पी चिदम्बरम के लड़के हैं उनके ऊपर जो आरोप लगा है उसमें हाई कोर्ट ने कहा है कि पी चिदम्बरम ये खास फाइनेंशियल ईयर के लिए इनकम टैक्स से रिलेटेड कोई भी चीज़ ना करें। प्रोसीडिंग्स मतलब कार्रवाई, ये जो प्रोसीडिंग्स होता है इसका मतलब हो जाता है कार्रवाई, ठीक है। तो यहाँ पे हम वर्ड एक उठा रहे हैं क्वैश। क्वैश का मतलब होता है खारिज करना, समाप्त करना, सही है। तो ये क्वैश यहाँ पे वर्ड हमने इससे उठाया है। देखिए हेडलाइन में बस इतना ही लिखा हुआ था, Chennai sees a marginal rise in case. अब ये इसको पूरा जानने के लिए आपको न्यूज़ डिटेल्स देखना होगा, जो मैं आने वाले दो तीन दिनों में शुरू करूंगा और एडिटोरियल से शुरू करेंगे। और एडिटोरियल जब पढ़ना आ जाए उसके बाद हम स्पोर्ट्स और फाइनेंस से रिलेटेड भी आपको बताएंगे।
तो चेन्नई क्या देखता है? चेन्नई देखता है कि जो केस है, जो मामला है, ये मामला कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है, उसमें मार्जिनल राइज हुआ है, बहुत ज़्यादा राइज नहीं हुआ है, खुशी की बात है। मार्जिनल का मतलब क्या होता है, यही मैं इसमें रखा हूँ। मार्जिनल का मतलब होता है बहुत ही मामूली, गैर मामूली। सही है दोस्तों। और राइज और रेज तो पता ही है, राइज मतलब बढ़ना और रेज का मतलब बढ़ाना या उठना या उठाना। विरुलेंस और वेरिएंस ये है इसका, इसमें विरुलेंस और वेरिएंस। वेरिएंस का मतलब एक तो आपको पता है कि अंतर होता है, वेरी करना, वेरी का मतलब अंतर होता है, अंतर करना ये वर्ब है, इसी से वेरिएंस हुआ। लेकिन वेरिएंस का एक और मतलब होता है कलह, झगड़ा। और विरुलेंस का मतलब होता है किसी के बारे में आप द्वेष रखते हैं या मन काला है आपका, तो द्वेष की भावना, जो दुश्मनी की भावना है, डाह की भावना है, किसी ईर्ष्या की भावना, उसके लिए हम विरुलेंस कहते हैं। तो साथ में यूज कर सकते हैं विरुलेंस एंड वेरिएंस। विरुलेंस यानी कि डाह किसी से, बैर, जलन, और वेरिएंस का मतलब मतभेद, झगड़ा। सही है दोस्तों। अगला जो सेंटेंस है इसको पढ़िए। जापानीज एजुकेशन स्पेल, स्पेल का मतलब यानी कि जापान की शिक्षा क्या व्याख्या करती है। स्पेल का मतलब उच्चारण करना, व्याख्या करना होता है। और क्या व्याख्या करती है वहाँ की शिक्षा? ये व्याख्या करती है कि शिक्षा ऐसा होना चाहिए जिसमें डेवलपमेंट होलिस्टिक हो। होलिस्टिक का मतलब क्या होता है? तो अब ये होलिस्टिक वर्ड मैंने उठाया। होलिस्टिक का मतलब होता है समग्र, मतलब ओवरऑल, पूरा एकदम सब पार्ट को कनेक्ट करते हुए, यानी कि होलिस्टिक डेवलपमेंट यानी समग्र विकास होना चाहिए। और अगर होली बोलते हैं तो इसका मतलब क्या हो जाता है? पवित्र। होली का मतलब पवित्र होता है। और ये स्पेल करना, होली का मतलब पवित्र हुआ। सही है दोस्तों। इस हेडलाइन को बढ़ें, इसमें लिखा है 18 crushed under a bus, under bus as truck rams it. तो राम तो नाम होता है, लेकिन रैम अगर बोलते हैं, साउंड इसका रैम हो जाता है, तो रैम का मतलब हो जाता है टक्कर मारना। यही रैम को मैंने यहाँ उठाया है। रैम का मतलब होता है कोलाइड करना, कोलाइड आपने पढ़ा है, टक्कर मारना, रन इनटू या डैश इनटू आपने पढ़ा है। इसका मतलब रन इनटू का मतलब ही आमने सामने का भिड़ंत हो जाता है या डैश इनटू हो जाता है। तो उसी तरह से रैम न्यूज़पेपर में हमेशा छोटे-छोटे शब्द लिए जाते हैं ताकि कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा बात हम बता सकें, स्पेशली इन हेडलाइंस। तो इसका मतलब हो गया कि 18 लोग कुचल दिए गए। क्रश करना का मतलब क्या होता है? क्रश मतलब कुचल दिए गए, 18 लोग कुचले गए बस के नीचे, और कारण इसका था कि ट्रक ने बस को हिट किया था, रैम किया था, क्लैश किया था, कोलाइड किया था, डैश इनटू किया था या रन इनटू। सही है दोस्तों।
आज के लिए इतना ही दोस्तों, बाकी अगले वीडियो मिलते हैं और अगले वीडियो से एडिटोरियल न्यूज़ को भी मैं इंक्लूड करूंगा और एडिटोरियल आपको अच्छे से समझाऊंगा, पूरा का पूरा एडिटोरियल एकदम इत्मीनान से। बहुत बच्चे बोल रहे हैं थोड़ा class लंबा करें, बिल्कुल करेंगे सर। और जो चीज़ मैं उठाता हूँ उसको मैं पूरा करता हूँ पूरी ईमानदारी से। तो ये newspaper का सीरीज चलेगा, चलता ही रहेगा जब तक आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ ना जाए newspaper से रिलेटेड, अ, सारी समस्याएं मैं आपको शॉर्ट आउट ना कर दूं। अपना ख्याल रखेंगे, हंसते रहेंगे, मुस्कुराते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।